हेलो एवरीवन, स्वागत करते हैं आपका अपने यूट्यूब चैनल Code Kar Lo पर। आज सोल्व करेंगे GFG की प्रॉब्लम ऑफ द डे। तो मीडियम लेवल की अपने पास प्रॉब्लम है, ठीक है, Kadane's algorithm. तो सबसे पहले इसकी स्टेटमेंट पढ़ेंगे, फिर इसके अप्रोच देखेंगे, इसको करेंगे दोनों लैंग्वेज में कोड। तो स्टेटमेंट देखते हैं अपने पास क्या कह रही है। Given an integer array, you need to find and return the maximum sum possible from all the subarrays. मतलब जितने भी सब एरेज हो सकते हैं, ठीक है, उनमें से जो भी मैक्सिमम सम देगा वो मैक्सिमम सम आपको रिटर्न करना है। बिल्कुल सिंपल। यहाँ पर देखें, ठीक है, ग्यारह आंसर है। कैसे ग्यारह आंसर? देखो दो तीन कितना हुआ पाँच, और फिर उसमें अगर माइनस आठ कर दोगे तो वो माइनस में चला जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखोगे तो सात एक माइनस का है तो छः हुआ, छः और पाँच क्या हो गया ग्यारह, तो ये आ गया इसका आंसर, ठीक है। हम क्या करते हैं, इस एग्जाम्पल को अपना व्हाइट बोर्ड पर लिख लेते हैं, वहाँ पर समझ लेंगे। व्हाइट बोर्ड की तरफ चलते हैं, ठीक है। इजी क्वेश्चन है, वैसे मीडियम भी नहीं है ये, ठीक है। हमारे पास जो अपने पास क्वेश्चन है वो है two three minus eight seven minus one two three. एक बार चेक कर लेते हैं ये क्या, हाँ जी यही है, ठीक है। अब देखो हमें क्या करना है, अपना मैक्सिमम सम निकालना है। हम क्या करेंगे, अपना एरे को ट्रेवर्स करेंगे, सम करते हुए चलेंगे, ठीक है। हमारा सम मैक्सिमम होना चाहिए ना, हम कहेंगे चलो भाई ये ठीक है, एक मेरे पास सम है, ठीक है, मैं उसमें सम करता चलूंगा। चलो जी, मैं यहाँ पर आया, मैंने सम कर दिया, सम आ गया मेरे पास दो, मैक्सिमम होना चाहिए, जीरो से बड़ा ही है भाई, ठीक है। चलो भाई आगे चले, सम मेरे पास क्या हो गया भाई, सम मेरे पास हो गया तीन। एक मैं क्या करूंगा, एक आंसर वेरिएबल या फिर मैक्सिमम वेरिएबल ले लूंगा, ठीक है, जिसमें मैं जो भी मेरे पास मैक्सिमम सम आता चलेगा, जैसे दो आया तीन आया, पहले दो पुट करूंगा, फिर तीन बड़ा होगा तो तीन पुट करूंगा, ठीक है। फिर मैं आया यहाँ पर, मैंने क्या देखा कि भाई जो मेरा सम है वो क्या हो चुका है, वो हो चुका है भाई प्लस का पाँच माइनस का तीन, ठीक है। क्या ये किसी तरह की मेरे पास सेंस बनाता है कि मैं, मैं इसको आगे लेके चलूँ, आगे कैरी करके चलूँ, ठीक है? नहीं, क्योंकि अगर मैं इसको आगे कैरी करके चलूंगा तो इससे अच्छा है कि मैं इसकी जगह क्या करूं, जीरो कैरी करूं। अगर जीरो की जगह इसको कैरी करूंगा तो ये मेरा सम को ओवरऑल को माइन डिक्रीज ही करेगा, ठीक है, इंक्रीज तो करने रहा क्योंकि माइनस का तीन है। तो सिंपल सी बात है, मैं कहूंगा कि यहाँ पर मैंने जो भी यहाँ तक के एलिमेंट थे उनको छोड़ दिया भाई, ठीक है। अब मैं शुरू से, मतलब मेरा जो भी यहाँ तक का सब एरे था, ठीक है, उसका सब माइनस तीन था, चलो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, उसको खत्म करते हैं, ठीक है। आगे उस वाले सब एरे में और एलिमेंट इंक्लूड नहीं करते। अब यहाँ से नया सब एरे का सम शुरू करते हैं। चलो भाई, सम को मैं साथ के साथ जैसे मेरा सम नेगेटिव बन जाएगा, सम को मैं कर दूंगा जीरो, ठीक है। आगे चले, सम मेरा क्या हुआ सेवन, मैंने देखा हाँ भाई सम तो तीन से बड़ा हो गया, चलो भाई आंसर आ गया मेरे पास सेवन। आगे चले, सम मेरे पास क्या हो गया छः। अब मेरे पास सम पहले से कम हुआ है, लेकिन मैं उसको जीरो नहीं करूंगा। क्यों नहीं करूंगा जीरो? क्योंकि वो मेरी कुछ पॉजिटिव वैल्यू ही है भाई, मेरा सम को इंक्रीज ही करेगा। आगे अगर मैं उसमें कुछ ऐड करूंगा पॉजिटिव का तो मेरा सम इंक्रीज ही होगा, वो डिक्रीज ही नहीं होगा। अगर मैं इसको जीरो कर देता हूँ, अगर मैं इसको जीरो कर देता हूँ तो मेरे पास आगे दो मिलेगा, छः में दो ऐड करूंगा तो आठ होगा, लेकिन जीरो में ऐड करूंगा तो दो होगा। तो इसलिए अगर मेरे पास पॉजिटिव सम बचा हुआ है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, उसको रहने दो, जब नेगेटिव होगा तभी इसको जीरो करेंगे, सिंपल सी बात। दो आया, मेरे पास सम क्या हो गया भाई आठ, सम आठ हुआ, मैंने मैक्सिमम को भी अपना अपडेट कर दिया, आंसर को भी अपडेट कर दिया। तीन आया, सम मेरे पास हुआ ग्यारह, ठीक है, मैंने आंसर को भी अपडेट कर दिया। लास्ट में जो फाइनली आंसर होगा वो कर देंगे रिटर्न। तो सिंपल सा इसका टाइम और स्पेस क्या लगेगा, time complexity will be of n and space complexity will be of one.
सिंपल से एक लूप में काम करते हैं, ठीक है। अभी चलते हैं, करते हैं इसको C प्लस प्लस जावा में कोड। तो यहाँ पर हमारे पास एक तो आ जाएगा जी सम, ठीक है, एक आ जाएगा अपने पास आंसर, एक आ जाएगा एन, ठीक है, एरे डॉट साइज आगे जी। उसके बाद हमें क्या करना है, simple for int i equal to zero, i less than n, i plus plus, ठीक है, sum plus equal to array of i, if, ठीक है, या फिर ये कर लो अपना क्या कहते हैं, answer is equal to answer equal to maximum of answer comma sum, ठीक है जी। रिटर्न कहाँ कर रहा हूँ यार मैं, sum if sum is less than zero तो सम को क्या कर दो भाई जीरो, रिटर्न कर दो भाई आंसर। एक बार चला कर देख लो, ठीक है। इसमें शायद एक दिक्कत हो सकती है, ये नेगेटिव वाली है ना, क्योंकि मैंने सम को जीरो ले लिया है, ये नाइन वाला सही आएगा, लेकिन मैंने देखो सम को आंसर को जीरो लिया है ना, तो मेरे पास क्या होगा, जब ये सम माइनस टू बनेगा ना तो आंसर जीरो ही रह जाएगा, लेकिन इसमें से जीरो तो कभी बन ही नहीं सकता सम, ये तो सारी नेगेटिव में है। तो मेरे को आंसर को यहाँ पे ना इंटीजर डॉट यहाँ पे है मेरे पास C plus plus int min लेना पड़ेगा, है ना, ताकि वो माइनस दो को भी अपने से बड़ा समझे, ठीक है, जब माइनस दो आए, ठीक है। इसको एक बार सबमिट करके देखते हैं, फिर अपना इसी को कॉपी करके लेकर चलेंगे जावा की तरफ, ठीक है। चैट जीपीटी पर जाने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। अभी चलते हैं Java Code की तरफ। तो जी यहाँ पर भी सेम ही कोड पेस्ट किया है, यहाँ पर आ जाएगा इंटीजर डॉट मिन वैल्यू, ठीक है, यहाँ पर साइज की जगह आ जाएगी जी अपने पास लेंथ, ठीक है। बाकी सब यहाँ पे math dot math dot max, बाकी सब सेम ही है, ठीक है। एक बार इसको भी रन एंड सबमिट करेंगे, ठीक है। अगर देख लेते हैं पहले सही चल रहा है, इसको करते हैं सबमिट। और कोई दोनों कोड का लिंक और अपने Instagram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, चाहो तो वहाँ जाकर भी आप कनेक्ट कर सकते हो। किसी प्रकार का डाउट कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी लाइक सब्सक्राइब भी कर सकते हो। मिलता है आपसे अपनी वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।